Hello everyone, welcome back to the channel. आजकल की लाइफ में technology बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर रही है। ऑलमोस्ट हर काम को करने के लिए हमें technology और कंप्यूटर्स की ज़रूरत होती है। technology से रिलेटेड कुछ Phrasal Verbs होती हैं, कुछ ऐसे टर्म्स होते हैं जिनको हम यूज़ करते हैं technology यूज़ करते समय, लेकिन कई बार हमको उनका प्रॉपर मीनिंग नहीं पता होता है। तो इसी तरह के Phrasal Verbs लेकर आई हूँ आज के वीडियो में। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। First phrasal verb is backup. Backup का मतलब होता है दूसरी प्रतिलिपि बनाकर सुरक्षित स्थान पर संग्रहित करना, मतलब किसी फाइल की दूसरी कॉपी बनाकर सेव करना। To make another copy and store it in a safe place. Examples हैं, she backed up her e books on to a memory disk in case her computer breaks down. अगर उसका कंप्यूटर ख़राब हो जाए तो इस स्थिति के लिए वह अपनी ई पुस्तकों को मेमोरी स्टिक में सुरक्षित रखती है। You should always back up important files so that you won't lose all your work if something goes wrong with the hardware. आपको हमेशा महत्वपूर्ण फाइलों को सुरक्षित रखना चाहिए ताकि हार्डवेयर में कुछ गड़बड़ी होने पर आपका सारा काम बर्बाद ना हो जाए। नेक्स्ट Phrasal Verbs है हैक इनटू। हैक इनटू का मतलब होता है किसी के कंप्यूटर या नेटवर्क में अवैध रूप से प्रवेश करना, मतलब इलीगल तरीके से एंटर करना। To enter someone's computer or network illegally. My computer has been hacked into and now it is full of viruses. मेरा कंप्यूटर हैक हो गया है, मतलब किसी ने अवैध रूप से उसमें प्रवेश कर लिया है, पासवर्ड वगैरह ब्रेक करके, और अब यह वायरस से भर गया है। Someone hacked into my bank and stole millions of dollars. किसी ने मेरे बैंक को हैक कर लिया है, यानी कि मोबाइल पर जब हम ई बैंकिंग यूज़ करते हैं तो उसको किसी ने हैक कर लिया है और लाखों डॉलर चुरा लिए हैं। नेक्स्ट है की इन। की इन का मतलब होता है कीबोर्ड का उपयोग करके अक्षर टाइप करना या दर्ज करना, या हम कह सकते हैं कि जानकारी दर्ज करना। Means type or enter characters in a computer using a keyboard. It takes too much time to key in that long password. मतलब उस लंबे पासवर्ड को दर्ज करने में बहुत ज़्यादा समय लगता है। When doing an online test you need to key in the answers in the box. Online परीक्षा देते समय आपको बॉक्स में उत्तर लिखना होगा। लिखना होगा मतलब टाइप करना होगा कीपैड का यूज़ करके। नेक्स्ट Phrasal Verbs है हुक अप। हुक अप का मतलब होता है मशीनों के तारों को किसी बिजली स्रोत या अन्य मशीनों से जोड़ना, मतलब पावर सोर्स से मशीनों के तारों को जोड़ना। Means to connect wires from machines to a power source or other machines. Would you please help me hook up the internet cable.
क्या आप कृपया मुझे इंटरनेट केबल जोड़ने में मदद करेंगे? He hooked up the microphone to his computer for the party. उसने पार्टी के लिए माइक्रोफोन को अपने कंप्यूटर से जोड़ लिया, मतलब कनेक्ट कर लिया। बूट अप, बूट अप का मतलब होता है चालू होना या शुरू होना, मतलब startup. Means begin running a computer system, मतलब कंप्यूटर सिस्टम का शुरू होना। Wait a second, my computer is booting up. एक सेकेंड रुको, मेरा कंप्यूटर चालू हो रहा है। या हम स्टार्टअप का भी यूज़ कर सकते हैं। It takes quite a while for this computer to boot up. इस कंप्यूटर को चालू होने में काफ़ी समय लगता है। नेक्स्ट है लॉग इन या लॉग ऑन। इन दोनों ही Phrasal Verbs का मतलब होता है सांकेतिक शब्दों द्वारा कंप्यूटर में सत्य आरंभ करना, मतलब पासवर्ड डालकर सेशन स्टार्ट करना। Connect to a computer using a user name and password. Example है please log in to watch your favourite movies and series. कृपया अपनी पसंदीदा फिल्में और श्रृंखला देखने के लिए लॉग इन करें, मतलब पासवर्ड डालें। I can't log on, have you changed your password. मैं लॉग इन नहीं कर पा रहा हूँ, मतलब पासवर्ड डाल के सत्यारंभ नहीं कर पा रहा हूँ, क्या आपने पासवर्ड बदल दिया है। लॉग आउट या लॉग ऑफ, इन दोनों Phrasal Verbs का मतलब होता है कंप्यूटर सिस्टम या किसी ऐप से बाहर आना या उस समय के लिए इस्तेमाल बंद कर देना। Means to act such as clicking on a button और typing a password to finish using a computer system, मतलब बटन पर क्लिक करके या पासवर्ड डाल के कंप्यूटर यूज़ करना बंद कर देना उस समय के लिए। Don't forget to log out before you switch off the computer. Computer बंद करने से पहले लॉग आउट करना ना भूलें, मतलब बाहर आना ना भूलें कंप्यूटर सिस्टम से। After checking your online bank account always log out. अपने ऑनलाइन बैंक खाते की जांच करने के बाद हमेशा लॉग आउट करें, मतलब बैंक अकाउंट से बाहर आएँ। स्क्रॉल अप या स्क्रॉल डाउन, जानकारी, सूचना, ग्राफिक्स, पिक्चर्स वगैरह को ऊपर नीचे करना। स्क्रॉल अप मतलब ऊपर करना और स्क्रॉल डाउन का मतलब होता है नीचे करना। दोनों Phrasal Verbs को मैंने एक ही साथ समझा दिया है। टू मूव इंफॉर्मेशन, टेक्स्ट और graphics on the computer screen up और down. Use the mouse wheel to scroll up and down the screen. Screen को ऊपर नीचे करने के लिए माउस व्हील का उपयोग करें। Scroll down to the bottom of the application form and press the button, मतलब एप्लीकेशन फॉर्म के नीचे जाएं और बटन दबाएं। नीचे जाएं मतलब स्क्रॉल करके नीचे जाएं और बटन दबाएं। नेक्स्ट Phrasal Verb है सेटअप। सेटअप का मतलब होता है नया कंप्यूटर प्रोग्राम स्थापित करना या कंप्यूटर सिस्टम को उपयोग के लिए तैयार करना, मतलब या तो कंप्यूटर सिस्टम को असेंबल करना नए कंप्यूटर सिस्टम को, या फिर नए कंप्यूटर प्रोग्राम को इंस्टॉल करना। Means to install a new computer program और असेंबल अ कंप्यूटर सिस्टम।
This application took a long time to set up. This application took a long time to set up मतलब इस एप्लीकेशन को स्थापित होने में काफ़ी समय लगा, इंस्टॉल होने में काफ़ी समय लगा। I set up the computer so that they could work from home. मैंने कंप्यूटर स्थापित किया मतलब असेंबल किया ताकि वे घर से काम कर सकें, घर पर रहकर काम कर सकें। नेक्स्ट है साइन अप। साइन अप का मतलब होता है वेबसाइट पर अपना अकाउंट बनाना या पंजीकरण करना, मतलब रजिस्टर करना, अकाउंट बनाकर रजिस्टर करना। Means register for the first time और create an account. If you want a free trial of the course you have to sign up. अगर आप पाठ्यक्रम का निःशुल्क परीक्षण चाहती हैं तो आपको पंजीकरण करना होगा। She signed up for a job finding service. उसने नौकरी खोजने वाली सेवा के लिए साइन अप किया, मतलब अकाउंट बनाया वहाँ पर या खुद को रजिस्टर किया। तो ये था आज का लास्ट Phrasal Verbs. सभी Phrasal Verbs बहुत ही यूज़फुल हैं क्योंकि technology तो हम सभी यूज़ करते हैं। तो इस वीडियो के थ्रू technology यूज़ करते करते आपने English भी सीख ली। I hope आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को लाइक, शेयर और इस चैनल को सब्सक्राइब करें।